जेड प्लांट हो या क्रेसुला, अक्सर सर्दियों में इसकी पत्तियाँ पीली पड़ने लगती हैं या पौधा अपनी सारी पत्तियों को गिराने लगता है और ग्रोथ को बिल्कुल भी रोक देता है। आज के वीडियो में आप जानेंगे कि अपने जेड प्लांट को सर्दियों में किस तरीके से आप केयर कर सकते हैं, किस तरीके से इसे सूखने से बचा सकते हैं। ये जो वाटर आपको दिख रहा मेरे हाथ में, ये जेड प्लांट की ग्रोथ को सर्दियों में भी डबल करेगा और पौधा बहुत ही बुशी हो जाएगा। जेड प्लांट एक ऐसा पौधा होता है जिसे बरसात, गर्मी, सर्दी सब में अलग अलग तरीके से ख्याल रखना होता है। जेड के साथ ही ये जो पौधा आपको दिख रहा है यह है क्रेसुला ओवाटा। क्रेसुला के पत्ते जो है थोड़े बड़े होते हैं जेड से। हालाँकि आजकल इन पौधों को घर में लगाने का ट्रेंड बढ़ता ही जा रहा है क्योंकि ये लकी प्लांट के नाम से आपको नर्सरी पर मिल जाएँगे। जेड और क्रेसुला को आप एक जैसी केयर करके अपने घर में लगा सकते हैं और सबसे अच्छी बात है दोनों को बहुत बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती है। पाँच से आठ इंच के कंटेनर में ये पौधे बहुत अच्छे से ग्रो होते रहते हैं और इनको जो ज़रूरी चीज़ है, जो चाहिए, वो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। जेड के पौधे को यदि आप रीपॉट करने की सोच रहे हैं या कटिंग से लगाने की सोच रहे हैं तो आपको फेब्रुअरी तक वेट करना होगा। फेब्रुअरी से लेकर दिसंबर तक किसी भी महीने में जेड के पौधे को पत्तों से भी उगाया जा सकता है, कटिंग तो बहुत आसानी से उगाया ही जाता है। कई बार वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूँ कि कटिंग उगा, उगाने का तरीका क्या है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आपने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं। जेड के पौधे को यदि सर्दियों में आप दिसंबर की ठंड में या जनवरी में उगाने की सोच रहे हैं तो इसके लिए मेहनत थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। बेहतर है आप दो महीने तक वेट कर लें और फरवरी के बाद ही इस पौधे की छोटी सी कटिंग यानी एक इंच की कटिंग को भी आप ग्रो कर सकते हैं। रिपॉट करने का भी ये सही टाइम नहीं होता है। यदि आपके जेड की पत्तियाँ पीली हो रही हैं और कुछ इस तरीके से सिकुड़ी हुई सी हो रही हैं तो इसका मुख्य कारण यही है कि जेड को आपने बहुत दिनों से पानी नहीं दिया है या सर्दियों में कई बार हम डर कर अपने पौधे को कम पानी देते हैं। देखिए, जेड या क्रेसुला जो है ये एक सकलेंट की वैरायटी होती है। सकलेंट वो पौधे होते हैं जिनके पत्तियों के अंदर पानी भरा होता है। तो जितनी बार हम ओवर वाटर करते हैं या अंडर वाटर करते हैं तो पौधा अपने इटसेल्फ जो पत्तियों के अंदर पानी है उससे अपना काम चलाता है। यदि आपने बहुत दिनों तक पानी नहीं दिया है तो पत्तियाँ कुछ इस तरीके से सिकुड़ने लगेंगी और सिकुड़ कर उसी पानी से सरवाइव करने लगेंगी और धीरे धीरे ड्राई हो जाएँगी। यदि आपने बहुत ज़्यादा पानी दे दिया है और लीव्स में ऑलरेडी पानी भरा हुआ है तो पत्तियाँ जो है वो गिरने लगती हैं हैवी होकर के। तो दोनों ही कंडीशन में वाटर का ध्यान रखना ज़रूरी है, खासकर सर्दियों में आप इस बात का ध्यान रखें, एक या दो दिन के गैप पर पानी दें, लेकिन पानी देना बंद ना करें। इन पौधों को बहुत ज़्यादा स्प्रे की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि कई बार मैंने देखा है कि ज़्यादा स्प्रे करने से इसकी पत्तियाँ हेवी होकर के गिरने लगती हैं।
जब भी आपको पानी देना है, ऊपरी सतह को चेक कर लीजिए। यदि सरफेस पर बिल्कुल भी मॉइस्चर आपको नज़र नहीं आ रहा है तो आप पानी दे दीजिए। ऑफ कोर्स आपने पौधे को वेल ड्रेन सॉइल में ही लगाया होगा, तभी आप अपने पौधे को सर्दियों में सूखने से बचा सकते हैं। जब कभी भी आप जेड या क्रेसुला के पौधे लगा रहे हैं तो 30 परसेंट आपको सैंड और बाकी के रेशियो में गार्डन सॉइल, एक चम्मच कैल्शियम पाउडर और कोई भी प्रकार के कंपोस्ट को मिलाकर लगाना होगा। यानी कि मिट्टी का भुरभुरा होना, वेल ड्रेन होना बहुत ज़रूरी है। गीली मिट्टी में इसकी जड़ें बहुत आसानी से सड़ जाती हैं और इसकी स्टेम मोटी नहीं होती है। यदि आपके जेड के पौधे बुशी नहीं हैं और एक या दो डंठल ही नज़र आती है तो आप चाहें तो किसी भी मौसम में ऊपर से दो तीन इंच इसे आप कट कर सकते हैं। कट करने से क्या होगा, वहाँ से नई ब्रांच निकलेगी। देखिए ये भी क्रेसुला का पौधा है, फिफ्टी रुपीज़ में अभी आपको नर्सरी पर मिल जाएगा। इसे ला करके जिस तरीके के सॉइल में मैंने बताया आप लगा सकते हैं। अभी यानी दिसंबर, जनवरी, फरवरी में इस पौधे को लगाने का बिल्कुल फेवरेबल टाइम होता है, लेकिन कटिंग अभी ग्रो नहीं हो सकता। अब खाद की बात करते हैं। देखिए ये है सरसों की खली। यदि आपके पास तीन या चार गमले हैं पाँच से आठ इंच के बीच में, तो आपको क्या करना है, एक चम्मच पाउडर सरसों की खली का ले लीजिए और उसे आप पानी में घोल लीजिए। पानी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितनी आपको ज़रूरत है। तीन चार घंटे छोड़ दीजिए ताकि बहुत अच्छे से एक पतली सी लेयर बन जाए, पतली सी आप कह सकते हैं कंसिस्टेंसी बन जाए, और फिर आप इसे डायरेक्टली अपने क्रेसुला या जेड के पौधे में दे दीजिए। अब यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है, यदि गाढ़ी घोल आप देते हैं तो बहुत जल्द फंगस लग करके आपका पौधा खराब हो जाएगा। कई बार सरसों की खली जो है फ़ायदा करने के बजाय नुकसान ही कर देती है, क्योंकि मिट्टी पर उसकी परत जम जाती है। तो ये बात ध्यान रखें कि इतना पतला हो कि उसमें एक भी सरसों की खली के दाने नज़र ना आए। लेकिन दूसरी तरफ ये एनपीके से युक्त होता है और आपके क्रेसुला या जड़ के पौधे को बहुत ही अच्छी ग्रोथ लेने में मदद करता है। अब इसको देना कितना है, ये आप 10 से 15 दिनों पर एक बार दे सकते हैं। देखिए एक ग्लास में मैंने तीनों पौधों को दे दिया है। इसके बाद 2-3 दिनों के बाद अच्छे से वाटरिंग कर दीजिए। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिए, प्रॉपर सनलाइट का पौधा है ये, पूरे दिन के धूप में रखना है। कई लोग समझते हैं कि इनसाइड इंडोर इसे ग्रो किया जा सकता है, नहीं, बिल्कुल भी ये ग्रो नहीं होगा इनसाइड में, यानी कि आपके इंडोर प्लांट के रूप में। आप इसे बहुत बेहतर तरीके की ग्रोथ चाहते हैं तो आप इसे फुल सनलाइट में ग्रो कीजिए और फिर देखिए इस पौधे की जड़ें बहुत आसानी से बन जाती हैं और फैल जाती हैं। पौधा बुशी तभी होगा जब आप इसे थोड़ी-थोड़ी एक दो इंच ट्रिम करते रहें। इस खाद को आप अभी अप्रैल तक दे सकते हैं कॉन्टिन्यूएशन में, यानी कि हर एक पंद्रह-पंद्रह दिनों पर इसी खाद को दीजिए। यदि आप बोन मिल का इस्तेमाल करते हैं तो एक चम्मच बोन मिल दे दीजिए, जिससे कि पौधा आपका बहुत ज़्यादा घना हो जाएगा और।
जो पत्तियाँ हैं वो बड़ी बड़ी और चमकदार निकल करके आएँगी। बोन मील एक चम्मच पाँच से आठ इंच के कंटेनर के लिए एनफ होता है। मैं बोन मील का इस्तेमाल नहीं करती, हालाँकि कैल्शियम से युक्त है। इस जगह पे मैं स्टोन डस्ट का कई बार इस्तेमाल करके मैंने आपको दिखाया है। या आप चाहें तो चौक वाला ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं, जो कई सारे वीडियोस में मैं ब, मैं बता चुकी हूँ। वो भी कैल्शियम का एक बहुत अच्छा स्रोत होता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, उसको आप देख लीजिएगा। और जब भी आप पानी दे रहे हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जड़ों में ही पानी दें। जेड प्लांट को बहुत ज़्यादा गुड़ाई तो नहीं पसंद है, क्योंकि इसकी जड़ें फ्लैशी होती हैं। आप ये कह सकते हैं दो या तीन इंच ऊपर तक ही फैली होती हैं, तो बहुत ज़्यादा कोई गुड़ाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है जेड प्लांट को। हाथों से ही आप हल्का सा ऊपरी सरफेस को आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। इस तरीके से मुझे उम्मीद है कि आपके जेड प्लांट के पौधे बहुत ही घने और स्वस्थ रहेंगे सर्दियों में और किसी तरीके का नुकसान नहीं होगा। यदि ये सब आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं और नॉर्मल वाटर भी दे रहे हैं तो आप प्रॉपर सनलाइट में रखिए, टेरेस पर रख दीजिए या फिर जहाँ भी अच्छी धूप आती है, पूरे दिन की धूप, वहाँ पर आप रख दीजिए। मुझे उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, जितनी जल्दी हो सकता है मैं आंसर देने की कोशिश करूँगी। धन्यवाद।